नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं TechChip YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपने अनुसार कैसे अपना pen testing Linux OS build कर सकते हैं, जिसमें सारे टूल्स, सॉफ्टवेयर, यूज़र इंटरफेस सब कुछ हमारी ज़रूरत के हिसाब से हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं। pentesting OS क्या होता है? सिंपल है, जिसमें pentesting के लिए पूरा एनवायरनमेंट मिलता है। penetration testing के लिए टूल्स होते हैं, जैसे कि आप Kali Linux, Parrot Security OS या ब्लैक आर्च आदि का यूज़ करते हैं। ये सब अलग अलग तरह के लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन है जिन पर pentesting के अलग अलग तरह के टूल्स इंस्टॉल रहते हैं। तो क्यों ना हम अपना ही pentesting OS क्रिएट कर लें जिसमें सब कुछ हमारे हिसाब से हो। तो इसके लिए हमें एक क्लीन लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए सबसे बेस्ट है arch Linux. यहाँ पर आपको कुछ भी प्री इंस्टॉल नहीं मिलेगा, आप यहाँ पर सब कुछ अपने हिसाब से ही इंस्टॉल कर सकते हैं। Arch Linux को कैसे इंस्टॉल करते हैं ये मैंने अपने इस वाली वीडियो में बताया था। यदि आपने ये वीडियो नहीं देखा तो सबसे पहले आप इसी वीडियो को देखिए, तभी आप आगे की कहानी समझ पाएंगे। यहाँ से आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। इसमें मैंने Arch Linux को मैनुअली इंस्टॉल करना बताया है, जिसमें हमने सारे packages, tools, file manager, desktop environment सब कुछ स्क्रैच से इंस्टॉल किया है। इसमें हमने केवल बहुत ही ज़रूरी पैकेजेस को इंस्टॉल किया है। अब इसके आगे मैं आपको बताता हूं कि हम इस ओएस को हैकिंग ओएस या pentesting OS में कैसे तब्दील कर सकते हैं। तो जैसे इसको मैंने पहले छोड़ा था, ये अभी उसी कंडीशन में है। बस यहाँ पर मैंने थीम चेंज की है, वॉलपेपर चेंज किया है और ये डॉक इंस्टॉल किया है। आपको जो लुक अच्छा लगता है आप इसको अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। आपको यहाँ पर काफ़ी सारी थीम्स मिल जाती हैं जिनकी मदद से आप इसको अपने हिसाब से एक बेहतर लुक दे सकते हैं। तो Arch Linux के पैकेज डाटाबेसेस के अंदर आपको काफ़ी हद तक pentesting के टूल्स मिल जाते हैं जिनको आप डायरेक्ट ही इंस्टॉल कर सकते हैं। पर बहुत सारे टूल्स ऐसे भी हैं जो आपको इसके पैकेज डाटाबेसेस के अंदर नहीं मिलेंगे। जैसे कि ये देखिए, यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल के लिए टूल्स इंस्टॉल किए और आप देख सकते हैं कि ये टूल इसके डाटाबेसेस के अंदर मौजूद नहीं है, तो ये डायरेक्ट इंस्टॉल नहीं हो पाएंगे। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे ब्लैक आर्च की रिपोजिटरी का। यहाँ पर हम ब्लैक आर्च का पैकेज डाटाबेस ऐड करेंगे। इसको ऐड करने के बाद आप इसकी मदद से pentesting के 2500 से भी अधिक टूल्स को आसानी से इंस्टॉल कर पाएंगे। तो इसको सेटअप करना काफ़ी आसान है। तो सबसे पहले हम इसकी स्क्रिप्ट को डाउनलोड करेंगे। मैं इसको अपने डेस्कटॉप पर डाउनलोड कर लेता हूँ। उसके बाद कमांड लगाइए कर्ल हाइफन कैपिटल ओ और सेटअप स्क्रिप्ट का यूआरएल जो कि है ब्लैक आर्च डॉट ऑर्ग के अंदर स्ट्रैप डॉट एस एच। तो यहाँ पर ये सेल स्क्रिप्ट हमारे सिस्टम पर डाउनलोड हो जाएगी। ये देखिए, ये यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है। अभी हम इसको रन कराएंगे, पर रन कराने से पहले हम इसको एग्जीक्यूटिव परमिशन देंगे। तो इसके लिए कमांड लगाइए C H mode plus X और हमारी स्क्रिप्ट का नाम। ये देखिए, अभी इसको परमिशन मिल चुकी है। परमिशन मिलने के बाद हम इसको रन कराएंगे। तो इसके लिए कमांड लगाइए sudo dot slash strap dot S H. उसके बाद ये स्क्रिप्ट रन हो जाएगी और अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ब्लैक आर्च की रिंग इंस्टॉल हो रहा है। यहाँ पर सारी कीज़ ऐड हो जाएंगी और ब्लैक आर्च का अलग से पैकेज डाटाबेस क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पर ब्लैक आर्च के टूल्स को आसानी से इंस्टॉल कर पाएंगे। और अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर Arch Linux का पैकेज डाटाबेस भी ऐड हो चुका है।
जिसकी मदद से हम यहाँ पर Arch Linux के टूल्स को इंस्टॉल कर पाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर ये सेटअप हो चुका है। अब हम इसके बाद अपने पैकेज डाटाबेस को अपडेट करेंगे। तो इसके लिए कमांड लगाइए sudo pacman hyphen capital S Y U। इसके बाद यहाँ पर ये अपडेट हो जाएगा। जो भी हमने इसमें चेंजेस किए हैं वो यहाँ पर सेट हो जाएंगे। उसके बाद हम यहाँ पर पैकेजेस को इंस्टॉल करके देखेंगे, देखते हैं यहाँ पर ये इंस्टॉल होते हैं या नहीं। तो इसको अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, ये डिपेंड करेगा आपके इंटरनेट के स्पीड के ऊपर। तो अभी यहाँ पर मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग को पॉज कर देता हूँ और जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होती है हम वापस से रिज्यूम करेंगे। और ये देखिए दोस्तों, ये अभी अपडेट हो चुका है। अभी हम यहाँ पर पैकेजेस को इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, पहले यहाँ पर कुछ पैकेजेस इंस्टॉल नहीं हो रहे थे। अभी यहाँ पर मैं उनको सर्च करके देखता हूँ, देखते हैं ये पैकेजेस इसके डाटाबेस में मिलते हैं या नहीं। तो मैंने कमांड लगाया pacman hyphen capital S small S search करने के लिए। उसके बाद आप यहाँ पर जो भी पैकेज को सर्च करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए। जैसे कि मैंने टाइप किया एयरगेडन और आप अभी देख सकते हैं कि यहाँ पर ये पैकेज मिल चुका है और ये फाउंड हुआ है ब्लैक आर्च डाटाबेस के अंदर। तो अभी आप इसको आसानी से इंस्टॉल कर पाएंगे। तो इस तरह से आप यहाँ पर किसी भी पैकेजेस को सर्च कर सकते हैं। मान लीजिए यदि आपको किसी पैकेज का पूरा नाम याद नहीं है तो आप उस पैकेज को यहाँ पर सर्च कर सकते हैं कि हमें इसको इंस्टॉल करने के लिए उसका क्या नाम देना होगा। जैसे कि यहाँ पर मैंने सर्च किया वायर शार्क और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वायर शार्क Arch Linux के अंदर और ब्लैक आर्च दोनों के अंदर ही फाइंड हो चुका है। आप यहाँ पर टूल का वर्जन देख सकते हैं कि यहाँ पर कौन सा वर्जन इंस्टॉल होगा। यहाँ पर वायर शार्क के दो तरह के टूल्स मौजूद हैं, पहला सी एल आई और दूसरा जी यू आई। तो आप यहाँ पर जिस भी टूल को इंस्टॉल करना चाहते हैं उस पैकेज का नाम यहाँ पर देखकर आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर पैकेजेस को आसानी से सर्च कर सकते हैं और पैकेज का नाम पता लगा सकते हैं। अभी आप यहाँ पर अपने हिसाब से पेन टेस्टिंग के पैकेजेस को इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं वाईफाई के पेन टेस्टिंग के टूल को इंस्टॉल करना चाहता हूँ तो मैंने टाइप कर दिया air crack hyphen N G Airgeddon WiFi. मैं यहाँ पर पासवर्ड रिकवरी के भी टूल इंस्टॉल करना चाहता हूँ, जैसे कि हैशकैट, जॉन, एन क्रैक, मेडुसा आदि। तो आप यहाँ पर अपनी ज़रूरत के हिसाब से टूल्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको यहाँ पर सारे टूल्स को इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, जिनकी भी आपको ज़रूरत है वो आप यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने इंस्टॉल कर दिया W P scan, M I T M के लिए ईटर कैप, बेटर कैप। यहाँ पर मैं मेटास्प्लॉइट को भी इंस्टॉल करना चाहता हूँ। इसके अलावा यहाँ पर मैं वायर शार्क का जी यू आई वाला वर्जन इंस्टॉल करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया वायर शार्क हाइफन क्यू टी। कुछ डिक्शनरी जनरेट के भी टूल यहाँ पर मैं इंस्टॉल करना चाहता हूँ, जैसे कि सी ई डब्ल्यू एल, कप आदि। तो इस तरह के टूल्स को आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसकी भी आपको ज़रूरत हो वो टूल्स आप यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये सारे टूल्स इंस्टॉल हो रहे हैं, जो कि करीब एक सौ अट्ठावन एम बी का डेटा यूज़ करेंगे। उसके बाद हम इन सारे टूल्स का यूज़ कर पाएंगे। अभी आप यहाँ से ब्लैक आर्च के पच्चीस सौ से भी अधिक टूल्स को बस एक ही कमांड से इंस्टॉल कर सकते हैं। ये देखिए, ये ब्लैक आर्च के टूल्स की लिस्ट है। आप इन सारे टूल्स को बस एक ही कमांड से इंस्टॉल कर सकते हैं।
तो जो भी आपकी ज़रूरत का टूल है आप इसको यहाँ से देख के इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अभी आप अपने हिसाब से अपने pentesting OS को बिल्ड कर सकते हैं। जिस टूल की भी आपको ज़रूरत है केवल आप वही टूल इसमें इंस्टॉल कर पाएंगे, आपको सारे टूल्स को इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी हमारे सारे टूल्स यहाँ पर इंस्टॉल हो चुके हैं। अभी हम इनको चेक कर लेते हैं कि यहाँ पर ये वर्क कर रहे हैं या नहीं। जैसे कि देखिए यहाँ पर ये वाईफाई टूल काम कर रहा है। मैं यहाँ पर मेटास्प्लॉइट को भी चेक कर लेता हूँ कि ये वर्क कर रहा है या नहीं। मैंने कमांड लगाया एम एस एफ कंसोल और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर M S F console open हो चुका है, यानी यहाँ पर हमारे सारे टूल्स वर्क कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने वायरशार्क का जी यू आई वाला वर्जन इंस्टॉल किया था तो उसको भी यहाँ पर मैं चेक कर लेता हूँ। मैंने ओपन किया वायरशार्क को और ये देखिए यहाँ पर वायरशार्क भी ओपन हो चुका है। इसको मैंने अपने डॉक पर पिन भी कर दिया है, तो मैं डायरेक्ट ही इसको यहाँ से रन करा सकता हूँ। तो इस तरह से आप यहाँ पर अपने हिसाब से अपना खुद का pentesting OS क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ पर आप इसको पूरी तरह से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपने हिसाब से थीम सेट कर सकते हैं, अपनी थीम को कस्टमाइज़ कर सकते हैं और इसको एक एडवांस लुक दे सकते हैं। तो आप यहाँ पर जो भी pentesting के टूल्स को इंस्टॉल करना चाहते हैं आप इनको यहाँ पर आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे कि ये देखिए यहाँ पर मैंने वर्प सूट को इंस्टॉल किया और अभी यहाँ पर ये इंस्टॉल हो रहा है। इंस्टॉल होने के बाद आप इसका यूज़ कर पाएंगे। तो अभी यहाँ पर हमारा Arch based pentesting OS ready हो चुका है। तो यहाँ पर हमने पूरा ओएस स्क्रैच से ही डेवलप किया है। हमने यहाँ पर Arch Linux का यूज़ किया। ये एकदम क्लीन और सिंपल लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन है। यहाँ पर हमने सब कुछ अपने हिसाब से इंस्टॉल किया है। अभी आप इसको अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं और इसमें ज़रूरी चेंजेस करके इसको डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। आप इसकी आईएसओ इमेज क्रिएट कर सकते हैं या ओवीए इमेज बना सकते हैं जो कि वर्चुअल मशीन पर वर्क करेगी। तो बताइए दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप Arch Linux पर और वीडियो चाहते हैं या नहीं। इसके इशूज़ को कैसे फिक्स किया जाता है, इसको कैसे कस्टमाइज़ किया जाता है। यदि आप इस पे वीडियो चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिए ताकि मैं इस तरह की वीडियोज़ आपके लिए आगे लाता रहूँ। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके जरूर रखिएगा ताकि यहाँ पर मेरी कोई भी नई वीडियो आए वो मिस ना हो पाए। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, जल्दी ही मुलाकात होगी नई वीडियो के अंदर। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।